Hello everyone, welcome back to this awesome course electrostatics. बच्चों लास्ट क्लास में आपको मैंने बताया था कि आप इस रोड को हटा के एक आर्क ऑफ रिंग लगा सकते हो और उससे हमने काफी क्वेश्चंस भी सोल्व किए थे। उसी आइडिया को कंटिन्यू करते हुए एक आयरोडोव का क्वेश्चन बच्चों हम सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन आपके सामने है, you have this semi infinite wire, then semi circular ring and then again semi infinite wire. ठीक है बच्चों, तीनों पे चार्ज डेंसिटी यूनिफॉर्म है लैम्डा, और आपको इस सेंटर वाले पॉइंट पे, ठीक है बच्चों, ये वाला पॉइंट जो है वो सेमी इनफाइनाइट के बिल्कुल सामने है, सेमी इनफाइनाइट के बिल्कुल सामने है एंड पॉइंट के, और ये इस आर्क का सेंटर भी है। आपको इस वाले पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है, क्या होगी? जल्दी से ट्राई कीजिए, जल्दी से बच्चों ट्राई कीजिए। तो अब तो तुम्हें मजे आने वाले हैं, क्योंकि अगर तुम उस टेक्निक को नहीं जानते तो बच्चों तुम इस सवाल को सुपरपोजिशन थ्योरम से करते, पहले इसकी वजह से अलग से फील्ड लिखते, इसकी वजह से अलग से फील्ड लिखते बच्चों, और इस आधी रिंग की वजह से अलग से फील्ड निकाल के तीनों को वेक्टर सम करते। But now you can solve this question in less than 10 seconds. Yes और नो एवरीवन? कैसे बच्चों? ये तो रिंग है ही, इसको हटा के क्या मैं क्वार्टर रिंग लगा सकता हूं? अरे कल की क्लास याद करो बच्चों, इसको हटा के क्या मैं एक और क्वार्टर रिंग लगा सकता हूं? तो मेरा पूरा क्वेश्चन एक पूरी रिंग में कन्वर्ट हो गया जिसके सेंटर पे फील्ड निकालनी है, और पूरी रिंग के सेंटर पे फील्ड क्या होती है? जीरो होती है। तो मेरा आंसर क्या होगा? जीरो। दैट्स इट, आंसर आ गया, बल्ले बल्ले, सोल्व हो गया क्वेश्चन आयरोडोव से। तो बच्चों यू कैन सी ये इसका सिंपल DIAGRAM में ही हमने सॉल्यूशन कर दिया है। समझ में आया सभी को? ठीक है बच्चों, तो यू कैन सी इसकी जगह हमने क्वार्टर रिंग लगाई थी, इसका प्रूफ भी आपको मैंने दिया था कल की क्लास में। I hope you guys remember this कि रोड या आर्क की वजह से इस डॉटेड लाइन के बीच में सेम फील्ड आती है, प्रोवाइडेड दोनों का लैम्डा सेम होगा। याद है बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं, let's do one more question.